19 नवंबर को कार्तिक पूर्णिमा पर लगने जा रहा है सदी का सबसे बड़ा चंद्र ग्रहण। नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल ShivShakti में। 19 नवंबर 2021 को चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। ये चंद्र ग्रहण मेष से मीन राशि तक को प्रभावित करेगा। तो आइए जानते हैं इससे जुड़ी कुछ बड़ी बातें। सदी का सबसे बड़ा चंद्र ग्रहण 19 नवंबर को लगने वाला चंद्र ग्रहण सदी का सबसे बड़ा चंद्र ग्रहण माना जा रहा है। इसकी अवधि अधिक होने के कारण इस सदी का सबसे बड़ा चंद्र ग्रहण कहा जा रहा है। पंचांग के अनुसार यह ग्रहण लगभग प्रातः ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट से आरंभ होगा और शाम पाँच बजकर उनसठ मिनट पर समाप्त होगा। इस बार का चंद्र ग्रहण वृषभ राशि में लग रहा है। वृषभ राशि में राहु का गोचर बना हुआ है, इसीलिए इस ग्रहण का सबसे अधिक प्रभाव वृषभ राशि पर दिखाई देगा। 19 नवंबर को लगने वाला चंद्र ग्रहण साल का आखिरी चंद्र ग्रहण है। इसके बाद अगला चंद्र ग्रहण 16 मई 2022 को लगेगा। पूर्णिमा की तिथि पर चंद्र ग्रहण की स्थिति बन रही है। इस पूर्णिमा को कार्तिक पूर्णिमा भी कहा जाता है। हिंदू धर्म में कार्तिक पूर्णिमा का विशेष महत्व बताया गया है। तो चलिए जानते हैं इसका सूतक काल। 19 नवंबर को लगने वाले चंद्र ग्रहण के दौरान सूतक नियमों का पालन नहीं किया जाएगा। इस ग्रहण को आंशिक ग्रहण कहा जा रहा है। पूर्ण ग्रहण की स्थिति में ही सूतक काल प्रभावी माना जाता है। वर्ष 2021 में दो चंद्र ग्रहण का योग बना था। 19 नवंबर को साल का दूसरा और अंतिम चंद्र ग्रहण लग रहा है। तो चलिए जानते हैं ये चंद्र ग्रहण कहाँ-कहाँ दिखाई देगा, भारत में किन राज्यों में दिखाई देगा। 19 नवंबर को चंद्र ग्रहण भारत के पूर्व उत्तर राज्य असम और अरुणाचल प्रदेश में कुछ हिस्सों में दिखाई देगा। अमेरिका, उत्तरी यूरोप, पूर्वी एशिया, ऑस्ट्रेलिया और प्रशांत महासागर क्षेत्र में दिखाई पड़ेगा। विज्ञान के अनुसार चंद्र ग्रहण की स्थिति तब बनती है जब पूर्णिमा की तिथि को सूर्य और चंद्रमा की मध्य पृथ्वी आ जाती है। इसके चलते उसकी छाया चंद्रमा पर पड़ने लगती है, जिससे चंद्रमा का छाया वाला भाग पर अंधेरा छा जाता है।
इस स्थिति में जब चांद को देखते हैं तो वह भाग काला दिखाई पड़ता है। इस स्थिति को चंद्र ग्रहण कहते हैं। उम्मीद है दोस्तों आज की दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जो एक बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा। आप लोगों से बहुत जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय माता दी।